लखनऊ के चौक थाना इलाके के लेटे हुए हनुमान मंदिर में मूर्तियों को खंडित करने के आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। तौफ़ीक़ नाम के पकड़े गए शख्स पर मंदिर में दो मूर्तियों को तोड़ने का आरोप है, जिनमें एक मूर्ति शनिदेव की है जबकि दूसरी हनुमान की। आरोप है कि बुधवार की रात तौफ़ीक़ मंदिर में पहुंचा और उसने दोनों मूर्तियों को खंडित कर दिया। इस घटना का एक सी सी टी वी वीडियो भी सामने आया। दावा किया गया कि वीडियो में दिख रहा आदमी तौफ़ीक़ ही है, जिसने मंदिर में घुसकर मूर्तियों को तोड़ दिया।
जो शख्स अपने आप को शिवा बता रहा था वो शख्स सीधे यहाँ पर पहुंचता है और यहाँ पर शनिदेव और हनुमान जी की प्रतिमा है, इससे वो खंडित करता है।
मंदिर के ट्रस्टी ने बताया कि तौफ़ीक़ जब वहां पहुंचा तो उसने जय श्री राम के नारे भी लगाए। ट्रस्टी के मुताबिक खुद को शिवा बताने वाले तौफ़ीक़ की कोशिश गर्भगृह की मूर्ति को नुकसान पहुंचाने की थी, लेकिन वहां ताला बंद होने की वजह से वो कामयाब नहीं हो पाया। इसके बाद उसने दूसरी दो मूर्तियों को तोड़ दिया। बताया गया कि घटना के बाद भीड़ ने उसे पकड़कर पुलिस को सौंप दिया।
बहुत
क्या आप भी इस तरह की मछली की दुकान खोलना चाहते हो? आपको पता है ये हर महीने साठ लाख की मछलियां बेचते हैं। आपको भी करना है तो देरी किस बात की, फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
गहराई से हर पहलू पे जांच की जा रही है।
पुलिस के मुताबिक घटना को अंजाम देने वाले तौफ़ीक़ को नशा करने की आदत है।